नए साल में ज्ञारखन वासियों को वंदे भारत ट्रेन की सोगाथ मिलने वाली है रांची से हावडा के बीच नए ट्रेन चलाने को लेकर त्यारी हो रही है सब कुछ योजना के अनुसार चला तो रांची हावडा के बीच वंदे भारत एक्सप्रेस यानि ट्रेन 18 चलेगी रेलवे बोर्ड के अधिकारियों के अनुसार रेल मंत्राले ने दक्षेंड पूर्व रेलवे मुख्याले को एक प्रस्ताव भेजा था जिस पर मुख्याले से लेकर रांची रेल डिवीजन और रेल मंत्राले तैयारी में लगा हुआ है जानकारी के अनुसार रेल मंत्राले देश की 40 रूटो पर ट्रेन चलाएगा इसमें रांची हावडा ट्रेन को भी सामिल किया गया है वंदे भारत ट्रेन चलने से हावडा से रांची आने में समय की बचत होगी और यात्रियों को काफी सहुलियत भी मिलेगी मालूम हो कि रांची हावडा वंदे भारत एक्सप्रेस की अधिक्तम रफ्तार 130 से 150 किलोमेटर परती घंटे की होगी रांची से हावडा की बीच 419 किलोमेटर की दूरी 4 घंटे 55 मिनिट में तई करेगी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन में यात्रियों को अन्य ट्रेनों की अपेक्छा अधिरित सुधाय मिलेंगी यात्रियों की हर सीट के नीचे चार्जिंग पॉइंट रहेगा इसके अलावा वाइफाई सिस्टम, जीपियस अधारित, यात्री, सुचना, प्रणाली, वैक्यूम सोचाले, सीट के नीचे, रेड लाइन और ट्रेन में उतरने चड़ने के लिए दिव्यां यात्रियों के लिए वील चेर की सुधाय मिलेंगी यह परियोजना के अलावा कोडर्मा, हजारी बाग, रांची, वाया बारकाना, रेल परियोजना का कार्य पूरा हो गया है नए साल में इस लाइन पर ट्रेने चलेंगी, पहाडों और जंगलों को काट कर परियोजना को पूरा करने में 14 साल के समय लगा इस रेल परियोजना की कुल दूरी कोडर्मा, हजारी बाग, रांची, वाया बारकाना 202 किलोमेटर है तर्था परियोजना की लागा 3,800 करोडर है ट्रेन को बारकाना से रांची, वाया, मूरी जाने पर लगभग 126 किलोमेटर दूरी तय करनी पड़ती थी लेकिन अब इस रूट पर ट्रेन को बारकाना से रांची, वाया, सांकी, बी, आई, टी, मेसरा, टाटी, सिल्वे होते हुए लगभग 63 किलोमेटर की दूरी तय करनी पड़ेगी इस नई लाइन की बनने से रांची से पटना जाने में भी लगभग 70 किलोमेटर की दूरी कम हो जाएगी इस रेल मार्ग पर ट्रेन चलने से हजारी बाग, कोडर्मा, चत्रा, पलामू, गड़वा और लतेहार आदी जीरे से रांची आने जाने वाले लोगों को कम समय हुआ दूरी तय करनी पड़ेगी इस नई रेल लाइन से राधानी एक्सप्रेस रांची पटना हुआ दख्षीन राज्यों के लिए भी परिचलन की तयारी है इस प्रकार कोडर्मा, हजारी बाग, रांची, वया बारकाना, रेल परियुजना का कार्या पूरा हो गया है और रांची से हावडा के बीच वंदे भारत ट्रेन तोड़ेगी